नमस्कार हिंदी खबर देख रहे हैं आप मैं आपके साथ जया मिश्रा करनाटक का जनादेश आज बीजेपी को मिलने जा रहा है रुजानों में बीजेपी लगातार बढ़त बनाए हुए है और बीजेपी ने जश्ने की तयारिया शुरू कर दी है रणनीती बनाने की पूर प्रेस कोंफरेंस अमित श्राह करने वाले है पीएम नरेंद्र मोदी और बीजेपी अध्यक्ष अमित श्राह से मुलाकात करेंगे करनाटक के लिए अब अगली रणनीती बीजेपी की क्या होगी इस पर मन्थन किया जाएगा पीएमो में मंत्री जितिंद्र सिंका राहूल गांधी पर बड़ा बयान भी सामने आया है राहूल गांधी अपने घर के पिछवाड़े की मंदिर में नहीं गये उनका बड़ा बयान देश की जनता ने पीएम मोधी पर भरोसा जताया है विकास की ये यात्रा लगातार ऐसे ही चलती रहेगी और करनाटक विधान सभा के लिए वोटों की काउंटिंग सुबस से ही जारी है रुजानों में बीजेपी को 109, कॉंग्रेस को 70 और जेडीस को 41 सीटे मिलती दिखाई दे रही है और जश्न देख सकते हैं आप किस तरीके से कारेकरताओं में ये खुशी है बीजेपी लगातार बढ़त बनाए हुए है कारेकरताओं में जश्न की खुशी कितनी दिखाई दे रही है किस तरीके से इस सफलता को सेलिब्रेट किया जाए कारेकरता उसमें जुटे हुए है हाथ अमित शाग की रणनीती का है जोटना मोदी मैजी का है उतना ही कारियो करताओं का भी है आज का दिन आज का दिन अतिहासिक है आज हमारे लोकप्रिय प्रधान मंत्री आदर्नी नरेंद्र मोदी जी की अगुवाई जनता का उनका स्ने उनके कारियों के प्रति विश्वास का परिचे है हमारी अतिहासिक वुजाए आज का दिन हमारी राश्टिय अध्यक्ष्टी जो मेहनत की एक-ख कारेकरथा के साथ और पूरी जो strategy बनाई उस मेहनत की विज़ाए युगान्तिकारी विजय को विश्वास के साथ पुड़ा किया है आज के दिन हम बहुत ही विनम्र हैं हम कोई अनावश्यक टिपणी नहीं करेंगे कौन प्रधान मंत्री के बनने के सपने क्या देखता था आज का दिन काम करने का दिन है हम इमांदारी से करनाटक को केंडर सर के लुड़ये प्यान पेखता और एंड और ठाज को जवास्नाविन है और प्रिफंस करनाटका भारती जनता पार्टी की सरकार बनाने के लिए पहले से ही बहुत तेज गती से आगे बढ़ रहा था आज परिणाम निकले हैं और मैं बधाई देना चाहता हूं आदेनी परदान मंति जी को पार्टी के राष्टी अध्यक्स जी को अमिश्चा जी को जहां जहां च परदीश जो है वो कॉंग्रेस मुक्त होता जा रहा है और उसी देश्ची से मुझे इस बात की खुशी है कि हिमाचल के चुनाब के पश्चात नौर्थिस्ट के तीन राज्ये और नौर्थिस्ट के चुनाब के बाद उन तीन राज्यों के चुनाब के बाद करनाटक एक बहुत बड़ी चुनावती के रूप में हमारे सामने खड़ा किया था बिपक्ष के सब लोगों ने कि यहां नहीं हो सकता है वहां पर भी यह हो गया। तस्वीर लेकर आने वाली है करनाटा की जनता को बहुत बहुत धन्यवाद महानी अमिश शाजी के नेत्रित में जिस कुसल संगठन शमता का उन्होंने ताकत दिखाया आखरी बूत तक के कारकरताओं को मोबलाइस किया अदबुत विजय का स्रे नरेद मौदी जी को और अमि से मुझे लग राता है ऐसा वाताओन ऐसा जोस खरुस मैंने देखा था कि मुझे उस दिन से हैसास है कि एक बड़ा बड़ी जीत होगी कि देश में मनी स्री नरेंद मौदी जी की लहर जो 2014 के लोकसभा चुनाओं से शुरू हुई है वो करनाटक में भी चल लई है आने वाले समय में राजस्थान मदप्रदेश च्छतिस गड़ में भी चलेगी और 2019 में जब लोकसभा का चुनाओं होगा तो लोकसभा के चुन पार्टी को आशिरवाद दिया है प्रति रोष्टा और उसके साथ साथ भारतिय जनता पार्टी के लिए एक अफिक्षा दिर्माड हुई और प्रधान मंति दरेजल मोदी जी के नेतुर्त में जो कार्य हमने भारत सरकार के रूप में किया है उसको एक प्रकार से जनता ने समर्थन किया है और उसके साथ एक विकसंशिल राज्य में रुके रूप में देश में आगे जाएगा और जो बात हम कह रहे थे लगातार कि कॉंग्रेस मुक्त भारत हो तो करनाटा के उसमें से ऐसी कड़ी है कि ये बात को लगबग सिद्ध होने के बात तरफ ये जा रही है अब लगबग देश के किसी मह मतुपन राज्यों में पंजाब को छोड़ कर कॉंग्रेस नहीं है कॉंग्रेस के स्तिती एकदम ऐसी हुई है कि आज वो केवल विरोत के लिए विरोत कर रहे हैं और व्यक्ति विरोत कर रहे हैं एक प्रकार से भारतिय जनता पार्टी के विचार उपर ब्रदान मंतिय नर् पाल उठाए जा रहे हैं कि अगर पंजाब में वह जितते हैं तो अच्छे हैं और करणाटक में हारते हैं तो एवियम में गड़ बड़ है मुझे लगता है यह बात जो है एक बार यह राजनितिक पारिपक्वता का दिशादर्शक नहीं है हम लोकतंत्र में हैं कभी जीत ह होती है कभी हार होती है अगर जीत होती है तो नमरता पुरुक स्विकारनी चाहिए और हार होती है तो उसको बड़े दिल से स्विकारना चाहिए मुझे लगता इस प्रकार के चर्चवा में कुछ धम नहीं है तो बीजेपी का लगातार यही कहना है कि मोदी के नत्रुत पर जनता अपना भरोसा जता रही है अमित शाह की रणनीती मोदी की सोच लगातार अब बाइस ये बाइसवा राज्य है जहाँ पर बीजेपी अपनी सरकार बनाने जा रही है और इस पर करनाटक चुनाओ को राजनितिक सलाकार एके मिश्रा जी लगातार जुड़े हुए है एके मिश्रा जी इस तरीके से अगर बात की जाए कॉंग्रेस मुक्त भारत में बीजेपी को सफलता एक और मिली है अगर राहूल गांधी के लिए ये एक बहुत बड़ा जटका है अब राहूल गांधी आ मैंने वहाँ पर अपनी फोर्कास्टिंग की थी and exact the result is coming अच्छा सेकंड चीज आप यह देखिए सवाल यह है question यह पुछना चाहिए कि बीजेपी क्यों हर जगा perform कर रही है इसकी सबसे खास बात क्या है ना कि बीजेपी के पास एक ट्राई लेर त्री इस तरी जो है इन जो वोटरों की वो पीडी थी आज बुजुर्ग होके वो मर गए जी आज जो फ्लोटिंग वोट होता है उसमें यंगस्टर्स आ गए हैं जो 18 साल से उपर गए उपर के हैं उनके हाथ में मोबाईल लैप्टॉप information की सारी चीजे हैं दूसरी चीज मैं यह बोलना सबसे ज़्यादा experience party है लेकिन उसकी हालत क्या हो गई है आज सवाल यह है कि आप innovative तरीके अपना सकते हैं कि नहीं अपना सकते हैं election में जनता को लुबाने के लिए उनको convince करने के लिए आप क्या क्या तरीका अपनाते हैं तो जो मुझे कमी नजार आती है मैं बोलता हूं कि बीजेपी की इसमें USP केवल यह है कि माइक्रो और मैक्रो लेबल पर यह दोनों जगा कवर करते हैं और उसके साथ साथ यह गलत एजेंडा वगरे यह चीजे नहीं करते हैं जिस एजेंडा को यह लाते हैं वाकई में वो पब्लिक की नर्ज होती है यह काम अभी जो दूसर यह है कि आज जंता अपने आप अनालाइज करती है कि क्या सही है क्या गलत है तो अब विपक्ची पार्टियों को यह सोचना चाहिए कि कुछ भी बोल देने से कुछ भी मुद्दा बना लेने से या केवल मीडिया मैनेज कर लेने से हम इलेक्शन जीच जीच जाएंगे रै यह है कि आपको बहुत बेवस्तित और संगठित तरीके से माइक्रो और मैक्रो दोनों लेबल पर चलना होगा और हर चीज को करना होगा और अपने दिमाद से यह चीज हटा देना होगा कि एक महीने पाले हम नेता जी की तरह निकलेंगे कैम्पेंग कर देंगे और जीच ज पे अगर आज आप काम नहीं करेंगे तो पॉलिटिक्स में आपके लिए कोई जगा नहीं है बिलकुल चलिए एक बड़ी ख़बर आ रही है सीधे उसी का रूख करते हैं रुजानों में बीजेपी को 108 को अंग्रिस 72 जेडियेश चालेस इस वक्त की बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं केंद्रिया मंत्री स्मृति इरानी ने करनाटक की जीत पर खुशी जाहिर की है त्वीट किया कि अमित उश्या का जादू एक बार फिर चला है पिये मोधी के नेतरतू में अमित उश्या का जादू एक बार फिर चला है करनाटक में बीजेपी की जीत पक्की हो चुकी है और हर कोई खुशी यहाँ पर जाही कर रहा है रुजानों में बीजेपी को 108 कॉंग्रिस 72 और जेडियेस 40 ये स्थिती रुजानों की हम आपको बता रहे हैं और केंद्रिय मंत्री स्मृती इरानी ने अमित उश्या का अभार जताया है और ट्वीट कर कहा है कि एक बार फिर से अमित उश्या की रणनिती काम्याब हो गई है यहाँ पर ऐक्म इश्रा जी इस तरीके से दोश किया जा रहा है लेकिन अगर यह बात अग्यर पंजाब में आ प्रका छीजों को छोड़िये बहुत सिंपल सिंपली स्ट्रेटजी जो है बीजेपी अपना रही है ग्राउन लेबल पर काम कर रहे है वो सक्सिस्फुल हो रही है जो कि अभी पिछले सेसन में बताया था मैं यह बोलूँगा कि जब आप जीतते हैं तब आप EVM के उपर आरोप आरोप नहीं लगाते हैं जब हारते हैं तो लगाते हैं और अगर इतना ही EVM में वाकई में कोई दोश है तो इतनी बड़ी बड़ी रैली पार्टियां विरोध प्रदर्शन आप करते हैं तो सारा विपक्ष एक हो के क्यों नहीं EVM में यह शिकायत है इस चीज़ को लेके गौर्रमेंट पे सुप्रीम कोर्ट पे या जो और नयाय के लिए जो समवधानिक जो प्रोसीजर है जो संस्था हैं वहां पे अपील क्यों नहीं करते टीवी पे आला कमान के लीडर है क्या भी बोलेगा किया जि अनुट्रमेंट के बहुक्ष लेकिन अगर आप काम को अच्छे तरीके से करेंगे स्टेटिक में करेंगे, एक महीने पहले आप एलेक्षन कहों लडएंगे, तो कुछ नहीं होगा सर, आपको साल बर काम करना है, हर दिन आपको काम करना है, तब जाके आपकी पकड़ और एक साइको सब्सक्राइटिक जो बॉंदिंग होती है, सोसाइटी में और वोटर के साथ हो तब होगा साल बार आप अपने घर में बैठे रहोगे उसके बाद एक महीने पहले निकलोगे तो वोटर के साथ आपकी बॉंडिंग कहां से हो पाएगी तो ये चीज़ है अगर एके मिश्रजे अगर ये बात की जाए कि आरेसस कारे करताओं की भूमिका कितनी रही है करनाटक चुनाओं की अगर बात की जाए क्योंकि मठ मंदिरों का ये राज है और यहां पर हिंदू पर वार भी किया गया था जिसको बहुत पूर जोर तरीके से आरेसस के लोगों ने उठाया था आप इसको वार की तरह देखिए जैसे आप देखे बियतनाम और अमेरिका का वार हुआ था आप एरियल अटेक यानि मीडिया के थुरू अकबार के थुरू कितना भी कर दीजिए लेकिन ग्राउंड लेवल पर पकड़ कौन बनाएगा ग्राउंड लेवल पर आपके पार्टी के वर्कर बनाएंगे बिल्कुर आरेसस के एप्रॉक्समेटली फोर टू सिक्स मिलियन जो है मेंबर्स है आल ओवर इंडिया की मैं बात करूं तो इनके लिए यह बहुत असान हो जाता है कि एक एक घर जाना एक एक वोटर को समझाना कि बाई बीजेपी का एजेंडा क्या है यह क्यों दूसरी पार्टियों से अच्छी है अच्छा देखिए आदमी का नेचर या वोटर का नेचर कैसा होता है साइकोलोजी देखिए जब एक ही चीज को बार बा सब लोग निकलते हैं तो वोटर्स दूसरी पार्टियों के जो वोटर्स हैं उनको तोड़ना अपने में जोड़ना जितना रिक्वाइड पॉंटिटी है यह करते हैं एक मिश्रा जी दूसरी चीज यहां पर यह भी देखने को मिली कि जिस तरीके से अगर राहुल गांधी की बात की जाए तो वो लगातार गुजरात मॉडल पर हमला बोलते रहे हैं लेकिन उनका करनाटक मॉडल इस तरीके से ध्वस्त होगा किसी ने सोचा था गया नहीं जैद देखे मैं आपको बताऊं दो डिफरेंट चीजे हैं और कपहले मेरे को भी ऐसा लगता था जैकि अग होता यह एक जो इलेक्शन होता है वहां पर आप यह देखे वह एक महिने का जो फेज होता है न वहां पर बहुत सारे जो फैक्ट होते हैं जो रियल याडिस्टिक होते हैं पब्लिक उनको नहीं सोचती आप इसको एक्जामपल ऐसे लीजिए कि अगर नॉर्मल डेज में आ उस पॉलेटिकल भावना में जो जो भावना उत्मक एक प्रेशर पड़ता है वोटर्स के उपर बहुत सारे जो रियल डेवलमेंट के जो मुद्दे होते थे कि सारी गौर्रमेंट में करप्शन का मुद्दा है अब आप यह देखे संसद में 30-35 परसें डागी नेता है करन आटक में हुआ कॉंग्रेस डेफिनेटली यह बोल रही थी कि हमने विकास बहुत किया लेकिन इनके विकास के मुद्दे को लगता है यह उतनी अच्छी तरीके से उतने क्वांटिटी क्वालिटी और उतनी डेंस्टी में यह जो है उसको पुश नहीं कर पाए पब्लिक के चुनता है बिल्कुल जिस तरीके से अगर राहूल गांधी की बात की जाए या पूरी कॉंग्रेस पार्टी की बात की जाए तो वो आरोप लगा रहे थी कि पैसों के बल पे इसे जीता गया है धनबल बनाम जनबल का यह चुनाव होगा लेकिन धनबल तो आपने भी लगा बिपक्ष में होने के नाते वो बीजेपी यह तो बीजेपी जैसे बीजेपी बोलती है कि जी इसके पहले कुछ विकास नहीं हुआ इस बात से भी सहमत नहीं हूँ विकास कम हुआ ज्यादा हुआ वह एक डिफरेंट चीज है लेकिन ऐसा नहीं है कि 2014 के पहले 60 नहीं थी य जाते हो और यह एक नेसेसरी इविल आवश्यक्त दोस मानिए यहां पर सवाल यह कि पब्लिक में जाकर के जो पॉलिटिकल पार्टी के लीडर है वो यह सब चीजे एकसेप्ट नहीं कर सकते हैं अंदर ही अंदर वो अपना मन्थन करते हैं एकसेप्ट करते हैं आपस में कि हमारी यह गलती थी यह गलती थी तभी देखे सिद्धा रमिया जी ने आज अभी क्या बोला कि अगर कोई दलित आता है मुख्यमंत्री बनता है तो मैं सेक्रिफाइस करने को तयार हूँ यह चीज़ आप दो दिन पहले तक क्यों नहीं बोले थे वो इसलिए नहीं बोले थ आते हैं तो इससे इलेक्शन नहीं जीता जायागा कहीं न कहीं एक रणनीतिक तोर पे अपने संगठन को मजबूत करने की जरूरत है रोज काम करने की जरूरत है और एक चीज और देखिए मैं आपको बताता हूं यह स्टेटीजी होती है जिसके बल पे आप कोई नहीं बनाई है तो आप कितना भी जो है प्रोपोगंडा कर लीजिए शोशल मीडिया यूज कर लीजिए आप नहीं जीत पाएंगे और यहीं हर इलेक्शन में हो रहा है जो विपक्षी पार्टियों को आप सोचना चाहिए उनको अपने एप्रोच को अब चेंज कर देना यह 15 साल पाले वाली रणनीती अब आज के डेट में नहीं चलने वाली है चले अकेले तो यह रणनीती बना रहे थे तो हर जगह हार रहे थे गटबंधन में आने के बाद भी अगर हार होती है तो 2019 में यह कैसे जीच जाएंगे और इसका सपना कैसे देश सकते हैं यह देख कि हस्बेंट वाइफ बच्चे वगरा सब एक कॉमन प्लेटफॉर्म पे आइडियोलोजिकल नहीं आ पाते हैं तो जहां पचीज-पचास पार्टियां आएंगी और सारी पार्टियों की पॉलिटिकल आइडियोलोजी उनके मुद्दे उनके प्रिफरेंसे डिफरेंट है क कť की हूब बिकम प्राइम डिफर राहुल गंदी जी अपने आपको क्लेम कर रहे हैं कि मैं प्राइम डिफरेंस्ट बनूँगा ममतव टीर अपने आप गोल रहीं है कि मुझे प्राइम मिनिस्टर बनना चाहिए, माया वदी जी खुदरेश में है, अखलेश यादों ने भी बोला था, कि अगर हम प्राइम मिनिस्टर बने जो है, तो हम यह करेंगे, यहाँ सारे लोग शरत पवार जी महाराज से हैं, वहाँ पर यह है कि मराठा प्राइम मिनि छोड़ करके सब यूणाइट भी हो जाते हैं, तो हो सकता है, यह सब यूणाइट भी हो जाएं, लेकिन अगर यह यूणाइट होंगे तो मैंने एक word यूज़ किया था, जो मैं इन लोगों को बताना चाहता हूं कि जितना पेन पब्लिक को अंडाउटली पब्लिक को पेन हुआ है जितने दुख दर्द हुए है वो जैसे सबसीडी दे देना चीजों को सस्ता कर देना बहुत सारी ऐसे उजलाय योजना जो इन्होंने चलाई थी मैं सिंगिल आदम सकते हो अगर कहीं स्टेट है तो सेंट्रल गवर्मेंट बीजेपी की योजना चला देगी उस स्टेट में लागू हो जाएगी उसका माइलेज मिल जाता है तो जब आप पावर में होते हैं तो आपके पास बहुत सारे यूएसपी होते हैं एडिसनल चीजे होती हैं जिनको मैं सिर्यास जाहिए इलेक्षन में हार का मतलब यह नहीं है कि अगली बार जीच जाएंगे एक बार अप पांच साल के बाद मोका मिलेगा और इस बीच पीर भीड़ी खास बात है इलेक्षन जीतने के के बाद अपने बिपक्षी के लिए यह उससे भी ज्यादा खतरनाक लेकिन साइलेंट वे में हो जाती है इसका एक्जामपल आप उन स्टेट्स में देखिए जहां बीजेपी जीती है दीरे-दीरे करके रिजनल पार्टियों को यह साफ करती चली जा रही है कोई न कोई लगा के कुछ करके जो भी इनकी स्टेट्जी होती है तो इस मुगालते में नहीं रहना चाहिए कि हो सकता है हारने के बाद आप जीत जाओ लेकिन इस चीज़ के मुझे चांसे बहुत कम लगते हैं बीजेपी शोड़ेगी नहीं उसके मोडस ओपरेंडी को समझना चाहिए उ इतने हलके में मत लीजिए आप उनको समझिए और एकॉर्डिंगली आप अपनी स्टेटिजी डवलप कीजिए आपके लिए भी आपर्शुन्टीज बहुत जादा है बिल्कुल और अभी मद्य प्रदेश के बीजेपी नेता राके सिंग जी कुछ कह रहें चली सुनते हैं हुआ हुआ है या है पहले से ही यह कहा था कि करनाटक के जनों में बार्थी जंटा पाइटी को सुवस्च जनादेश में डेगा और बार्थी जंटा चीर्वारती के कि पूरे देश की जंटा है मानी निर्यत्र होती थी के तर्म में मानी अमिश्राह जी की कुशल संगटन चुनता भी विश्वास करती है और उनको यह लगता है कि भारती जलता पाइटी के एक मात तरह साराणी तिक दल है जो विकास की आधार पर नहीं सिर्फ चुनाओ लगता है विकास आधारित कारिक समाज को बातने का नाम बातने जलता पाइटी नहीं है और इसलिए और इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दे चामुन डेश्वरी से सिधार रमया हार चुके हैं बड़ी खबर इस वक्त की सिधार रमया को बड़ा जटका यहां पर लगा है करनाटक विधान सभाच चुनाव में रुजहानों में बीजेपी को 108, कॉंग्रिस 73 और जेडियस 49 सीके तो सिधार रमया हार चुके हैं एक बड़ा जटका यह कॉंग्रिस के लिए और सिधार रमया के लिए भी लेकिन बीजेपी का कॉंफिडेंस हाई है और लगातार जीत का जश्न मनाया जा रहा है यह महा कवरेज भी जारी रहेगा और यहां रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए